Madhubani जिले में बेनीपट्टी और अरेर थाना पुलिस द्वारा तीन अलग अलग जगह की कार्रवाई में नौ सौ चौरानवे बोतल नेपाली देसी शराब एवं पांच वाहनों के साथ तीन तस्करों को गिरफ्तार किया गया है। पहली कार्रवाई अरेर थाना पुलिस के द्वारा की गई। पुलिस ने लोहा चौक से 844 बोतल नेपाली देसी शराब के साथ तीन तस्करों को गिरफ्तार किया है। इसके साथ ही पुलिस ने तीन बाइक भी जब्त की है। गिरफ्तार तस्कर की पहचान दरभंगा के राहुल कुमार सोनी और नेपाल के दो तस्कर क्रमशः वीरेंद्र मंडल और सिकंदर कुमार के रूप में की गई है। थानाध्यक्ष राजकिशोर कुमार ने बताया कि तीनों तस्कर के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर न्यायिक हिरासत में भेजा जा रहा है। वहीं दूसरी कार्रवाई बेनीपट्टी थाना पुलिस के द्वारा की गई है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर थाना क्षेत्र के असलम चौक पर कार्रवाई करते हुए 150 बोतल नेपाली देसी शराब के साथ एक कार को जब्त की है। बेनीपट्टी के थानाध्यक्ष अरविंद कुमार ने बताया कि कार के आधार पर तस्कर की पहचान की जा रही है। तीसरी कार्रवाई में बेनीपट्टी थाना पुलिस ने शिवनगर गांव से एक टेम्पो जब्त की है। सूत्रों के अनुसार पुलिस द्वारा जब्त की गई टेम्पो में शराब लोड था। सूचना पाकर जब तक पुलिस पहुंची तब तक टेम्पो से शराब गायब था। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। बीएनपी न्यूज के लिए Madhubani से संवाददाता हरिशंभू की रिपोर्ट।